इस वीडियो में दिखाये जाने वाले सभी पाक्रकालपने की हैं, इसका किसी भी जाती धर्म या किसी भी सम्मुख से सम्मधित कोई भी रिलिजनेशेट नहीं है, अगर यह किसी से सम्मधित पाया जाता है तो अब अस एक संयोग मात्र होगा, यह वीडियो एडूकेशन पर पसके लिए बनाय जा रहा है इसे दिल पर ना लें और नहीं इसे किसी के साथ आप किसी भी परकार का गलत वेवार करें धन्यवाद झाल रहा है झाल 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 नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इकार की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ आप गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह प्लस हौट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वौक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द घूमती है जिस प तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सविना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, तासाब, भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला, फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी, लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्त एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट श्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपी पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताईएगा जरूर्くी, यह मूवी आपको कैसी लगे थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी मूवी अच्छी भी है, और वाकई मूवियें काफी जानदार सांदार गरदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फि कर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सक के इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत सवार हो जाता है अक्षय कुमार ने अपने कैप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियो जे के तहद का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लि फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवर्दस्ट फिल्म है जो कि बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के दुआरा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवर्दस्ट एक्टिंग हुई है यह डि एक तालिस मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फि कर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वोक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीँ देखने को मिलेगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा ज़रूर्ट कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ी movie ने काफी जानदार सांदार गजवदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बतायेगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकट करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फ कर और सरद के लेकर प्रमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दिक का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टडियो जे के तहर फिल् सनं कंपनी तुसार अंटरेव़्यमेंट हाउस सबीनाइंटरेव्यमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेल पात्र खेत्रपाल तासाब भॉहमरा के साथ मिलग़ पट्टह त लिखी जिसमें साम जी ने पटे कता और सम्वादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट अक्टिंग हुई हैं यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकर यह मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रजामिस्रा राज सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ वुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटेटेंडम की जिसमें साम जी ने पटेका था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह इसमें इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी भी है और वाकई मूवी में काफी जांदार शांदार गजवरदस्ट प्रहे हैं तो आप जरूर बताई एगा मैं मिलता हूं आपके किसी नई वीडिएओ में तब तब तक के लिए जै हिन, जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में। चलिए ठीक है, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी, जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडिय फिल्म हैं जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है। जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म हैं। उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है। अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया। तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सवीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी। जिसमें सामजी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला। फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी। लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह ड एक तालिस मिनिट की है और यह 9 नमंबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिपर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीज़े नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे क की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्षक के इर्दिगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियोजे के तहट फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लौंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटरेटेन्मेंट हाउस और सवीना एंटरेटेन्मेंट के साथ लौरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल पठेकता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टेकाता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस हौट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिपर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी हैं काफी जानदार सांदार गजबर दस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागफ लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्षक के इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्टिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ औप गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको गई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नई-नई देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगती क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकर यह मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारतिय हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई के लॉंच्ज की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटरेंदमेंट हॉसज और सविन एंटरेंटमेंट के साथ लोरेंस ने परहाद सामजी असपर्स खेल पात्र खेतरुपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल फट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्वी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अड़वाने का जबरदस्ट फिल्म है जो कि बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्त एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट स्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खा करलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेगी अगर आप इस मूभि को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर यह मूभि आपको कैसे लगे क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ी movie हैं काफी जानदार जानदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजेस्तरमा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ वुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ अवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह लोगोदी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी है क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मभी अच्छी भी है और वाकर इंदार साणदार न गर बदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपके किसी नई विडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत मिलते हैं दूसरी विडियो चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द एकनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा राजे सर्मा अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगर्द घूमती है जिस पर एक ट्रा तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सविना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी जिसमें साम जी पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह से एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपी पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगए थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवी हैं काफी जानदार सांदार तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इगारा की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे स्तर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर प्रमुक भूमिका निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्धिक का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ गुड फिल्म्स और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोशना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के 72 फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईगे जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगी थी क्योकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवी हैं काफी जानदार जानदार गजवरदस्थ रहे हैं तो आप ज़रूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई विडियो में तब तके लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी विडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्टिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैप आप गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी जिसमें साम जी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह अधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूस नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्दिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवर्दस्ट फिल्म है जो की बहत्रिन फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवर्दस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्दिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ आफ गुड फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्टडियोजे के तहट फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाकर यह movie ने काफी जानदार सानदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है, ठीक है नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इकार की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते है फिल्म एक ऐसे सक्सक के इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो कि बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के दौरा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह 40 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों फिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताएगा मैं मिलता हूँ आपके किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फ कर और सरद के लेकर प्रमुख भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दी का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टडियो जे के तहर फिल् क्षोसरन कंपानी तुसारंअडर्टेन्मेंट हाउस और सभीना एंट्रेन्मेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेल पातर खेत्रपाल तासाव भांबरा के साथ मिल्कल पठ्ठे का टा लिख ही जिसमें साम जी ने पठ्ठ्ठे का ता और सम्वादों को ह हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवदर्श्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपके किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केट आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टडियोजे के तहट फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ी movie ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्षत रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इकार की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा आंजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ वुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिल्कल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह प्लस हौट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वौक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी नहीं क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीये काफी जानदार सांदार गर्जवद रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा में मिलता हूं आपचे किसी नई विडियो में तब तक के लिए जै हिन, जै भारत मिलते हैं दूसरे वुडियो में चेलिए थीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वाकत करते हैं हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रेजवी एक भारत्य हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे कि रागव लॉरेंस के दौरा लिखा और निर्देसित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्ष के इर्दिगर्द भूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ आफ गुड फिल्म्स और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिल्कल पठ्ठेकता लिखी जिसमें सामजी पठ्ठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह लोगोदी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपी पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दू नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो की 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सक के इर्दिगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टिडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कमपनी तुसार एंटरेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटरेटेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर सखेल खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पट्टे कता लिखी जिसमें साम जी ने पट्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्पी फिल्म जो है वह अक्षेकमार और कियरा अड़वानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपी पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाक़ी मूवीं काफी जानदार सानदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी का आज स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इकार की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमिका निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेग्दिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म्स और फॉक्स स्टार स्ट्डियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कमपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर सखेल पात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठ्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पठ्टे कता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस हॉट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगी थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवी ने काफी जानदार सांदार गजवदस्थ रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपके किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी काफ स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फ कर और सरद के लेकर प्रमुक भूमी का निवाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत्सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टडियो जे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिल्कल पठ्टे कता फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जोकी बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डि 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसी लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्श्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं हैं दूसरी वुडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी काफ स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिजवी एक भारति हिंदी भाणसा की हौरर कोमेडी फि उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवान ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहट फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिल्कल पट्टे कता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टे का था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 21 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी किकी यह मुवी काफि अच्छी पश्ची मुवी थी और काफि मुवी अच्छी भी है और वाकए मुवी हैं काफि जानदार जानदार गज़वरदर्त तरहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूं आपसे किसी नई वीडियो में तब एक के लिए जय हिन जय भारत मिलते हैं दूसरी विडियू में फ्याूं मस्कार दोस्तों आप सभिकास्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनेल में दोस्तों आज की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारतिय हिंदी भासा की हॉरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना दोहजार इकार की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमिका निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है। अब भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी। जिसमें साम जी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला। फिल्म की घोशना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है। और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है। यह डिजनी प्लस होट श्टार पर आप देख सकते हैं। इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी। इसका भासा हिंदी रखा गया है। और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपर कमाई भी किया था। इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी। अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी। क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवदस्त रहे हैं। तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए जै हिन, जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में। चलिए ठीक है। ठीक है। नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है। जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है। जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है। उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं। फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दगिर्द घूमती हैं जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थी का भूत सवार हो जाता है। भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला। फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रिल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी। लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है। और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है। यह डिजनी प्लस हॉट स्टार पर आप देख सकते हैं। इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी। इसका भासा हिंदी रखा गया है। और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्सों के पर कमाई भी किया था। इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेगी। अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसी लगी थी। क्योंकि यह movie काफी अच्छी movie थी और काफी movie अच्छी भी है और वाक़ी movie ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्ष्ट रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रजामिस्रा राज सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ बुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटेटेंडम की जिसमें साम जी ने पटेका था और समवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह 21 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्सों के पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई छीजें नही नही देखने को मिलेगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगी थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी भी है और वाक़ी मुवी ने काफी जानदार जानदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारत्य हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पह और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं, फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है, जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्ति का भूत सवार हो जाता है, अक्षे कुमार ने अपने केफ आप गुड फिल्म और फॉक्स स्टार स्टुडियो जे के तहर फिल्म क असपर्स खेलपात्र, खेत्रपाल, तासाब, भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी, जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला, फिल्म की घोशना जनवरे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी, और मार जबरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा, अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट श्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल एक घंटा 41 मिनिट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिपर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी, अग बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगी थी, क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी, और काफी मुवी अच्छी भी है, और वाकई मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक, इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के ले वुड़ फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कफूर की नए लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ, लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी, फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्पी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अड़वानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवदी एक घंटा 41 मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज भी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओफिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगी थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवी ने काफी जानदार सांदार गजवरदर्षत रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजेस्तरमा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमिका निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्स के इर्दगिर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप आफ वुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोड़क्शन कंपनी तुसार एंटर्टेंडमेंट हाउस और सबीना एंटर्टेंडमेंट के साथ अवादों को हिंदी संस्क्रेंड में डाला फिल्म की घोषना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है यह प्लस हौट इस्टार पर आप देख सकते हैं इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वौक्स ओपिल पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्ची मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकरी मूवी हैं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त प्रहे हैं तो आप जरूर बताइएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रेज भी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फि कर और सरद के लेकर परमुख भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्ष के इर्दिगर्द भूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेगति का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने कैफ ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो जे के तहद फि असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाब भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी जिसमें सामजी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह फिल्म है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ऑफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मुवी काफी अच्छी मुवी थी और काफी मुवी अच्छी भी है और वाक़ी मुवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है नमस्कार दोस्तों आप सभी कास स्वाकत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेक इसमें अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा र भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केफ ऑफ फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टुडियो के तहर फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटेटेंडमेंट हाउस और सबीना एंटेटेंडमेंट के स लॉरेंस ने फ्रहाद सामजी असपर्स खेलपात्र खेत्रपाल तासाव भामरा के साथ मिल्कल पट्टेकता लिखी जिसमें सामजी ने पट्टेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेण में डाला फिल्म की घोसना जनवरे 2019 में की गई थी जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समापत हुई थी लक्ष्मे फिल्म जो है अक्षे कुमार और कियरा अधवानी का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिण फिल्मा में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गयी है और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई है यह डिज एक तालिस मिनिट की है और यह 9 नवंबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी वॉक्स ओपिस पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी अगर आप इस मुवी को देख चुके हैं तो बताइएगा जरूर कि यह मुवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकर यह मूवीएं काफी जानदार सानदार गजवरदर्श्थ रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है? नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रिज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया है, जो हिंदी फिल्म उध्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग, इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने, जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के ल फिल्म और फॉक्स स्टार स्टुडियोज के तहर फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कपूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेन्मेंट हाउस और सबीना एंटर्टेन्मेंट के साथ, लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी, असपर्स खेलपात्र खेतरपाल, तासाव, भामरा के साथ मिलकल पठेकता लिखी, जिसमें साम जी ने पठेकता और समवादों को हिंदी संस्क्रेन में डाला, फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी, और मार्च 2020 में समाप्त हुई लक्ष्मी फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवानी का जवरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं, और काफी जवरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट इस्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज वी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपिल्म पर कमाई भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजे नही नही देखने को मिलेंगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताइएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगी थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी मूवी अच्छी भी है, और वाकई मूवी में काफी जानदार, सांदार, गजवरदस्त रहे हैं, तो आप जरूर बताइएगा, मैं मिलता हूँ आप से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए, जैहिन, जैभारत, मिलते हैं, दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आज स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रेजवी एक भारते हिंदी भासा की होरर कोमेडी फिल्म है, जिसे की रागव लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देशित किया गया जो हिंदी फिल्म उद्योग में निर्देशन की पहली फिल्म है, उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और प्यारा अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुख भूमी का नि और फॉक्स इस्टार स्टुडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया, तुसार कफूर की नई लॉंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटर्टेन्मेंट हाउस और सबीना एंटर्टेन्मेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद साम जी असपर्स खेलपात्र, खे 2019 में की गई थी, जबकि मुखे फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त होई थी, लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जवरदस्ट फिल्म है, जो के बहत्रिन फिल्मों में से एक फिल्म है, और अलग-अलग लोगो दिवरदस्ट एक्टिंग हुई है, यह डिजनी प्लस होट श्टार पर आप देख सकते हैं, इसकी कुल अवधी एक घंटा 41 मिनट की है, और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज भी थी, इसका भासा हिंदी रखा गया है, और यह फिल्म जो है, वह अच्छी खासी बॉक्स ओपी पर कम भी किया था, इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेगी, अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं, तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी, क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी, और काफी नई वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जैभारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में, चलिए ठीक है, ठीक है, नमस्कार दोस्तों, आप सभी कास स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लक्षमी, जो कि 2020 में रीज भी एक भारते हिंदी भासा की हौरर कोमेडी फिल्म है जिसे की राघवर लॉरेंस के द्वारा लिखा और निर्देसित किया गया है जो हिंदी फिल्म उद्ध्योग में निर्देसन की पहली फिल्म है उनकी अपनी तमिल फिल्म कंचना 2011 की रिमेग इसमें अक्षे कुमार और 11 अडवानी ने जबकि आईसा रज्जामिस्रा, राजे सर्मा, अस्विनी काले सकर और सरद के लेकर परमुक भूमी का निभाते हैं फिल्म एक ऐसे सक्सके इर्दिगृत घूमती है जिस पर एक ट्रांजेक्टर वेक्थिक का भूत सवार हो जाता है अक्षे कुमार ने अपने केप ऑफ गुड फिल्म और फॉक्स इस्टार स्टेडियोजे के तहद फिल्म का निर्मान भी किया तुसार कफूर की नए लौंंच की गई प्रोडक्शन कंपनी तुसार एंटेंटन्मेंट हाउस और सबीना एंटेंटन्मेंट के साथ लॉरेंस ने फ्रहाद शाम जी असपर सखेल्पात्र खेत्रपाल तासाब भांबरा के साथ मिल्कल पठे कता लिखी जिसमें शाम जी पट्टेका था और समवादों को हिंदी संस्क्रण में डाला फिल्म की घोषना जनवरी 2019 में की गई थी जबकि मुख्य फोटोग्राफी अप्रेल 2019 में हुई थी और मार्च 2020 में समाप्त हुई थी लक्ष में फिल्म जो है वो अक्षे कुमार और कियरा अडवाने का जबरदस्ट फिल्म है जो के बहत्रिन फिल्म में से एक फिल्म है और अलग-अलग लोगों के द्वारा अलग-अलग चीजें इसमें दिखाई गई हैं और काफी जबरदस्ट एक्टिंग हुई हैं यह इसमिनिट की है और यह 9 नमबर 2020 को रिलीज हुई थी इसका भासा हिंदी रखा गया है और यह फिल्म जो है वह अच्छी खासी बॉक्स ओफिल्म पर कमाई भी किया था इसमें आपको कई अच्छी कलाकारों के साथ कई चीजें नहीं नहीं देखने को मिलेंगी अगर आप इस मूवी को देख चुके हैं तो बताईएगा जरूर कि यह मूवी आपको कैसे लगे थी क्योंकि यह मूवी काफी अच्छी मूवी थी और काफी मूवी अच्छी भी है और वाकई मूवीं काफी जानदार सांदार गजवरदस्त रहे हैं तो आप जरूर बताईएगा मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं दूसरी वीडियो में चलिए ठीक है ठीक है